नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NEWZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। Lalkuan में भाजपा युवा मोर्चा के मंडल अध्यक्षों सहित जिला कोषाध्यक्ष का भाजपा कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया, जिसमें कार्यकर्ताओं को मिशन 2022 में जुट जाने पर जोर दिया गया है, जिसके चलते कार्यकर्ताओं का आह्वान भी किया गया और मिशन 2022 को सफल बनाने के लिए अभी से जुड़ जाएं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि जो जिम्मेदारी संगठन ने उन्हें सौंपी है उस पर पूरी तरीके से खरा उतरेंगे और संगठन को बूथ स्तर पर मजबूत करेंगे। Lalkuan में देश में बढ़ते बर्ड फ्लू के प्रकोप को देखते हुए वन विभाग पूरी तरीके से अलर्ट पर है। वन संरक्षक ने वन कर्मचारी और अधिकारियों को पक्षी की निगरानी के साथ ही जनता से सहयोग के निर्देश दिए हैं। और वन संरक्षण जीवन चंद्र जोशी ने बताया कि बर्ड फ्लू की दस्तक से प्रदेश में हलचल बढ़ गई है। बर्ड फ्लू पर वन विभाग पूरी तरीके से सतर्क है और साथ ही साथ कार्रवाई की जा रही है, जिसके लिए उन्होंने समस्त विभागीय अधिकारियों को दिशा निर्देश भी यहाँ पर दे दिए हैं। हल्द्वानी वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने व्यापारियों से रंगदारी मामले में दो महिला समेत तीन पुरुषों को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है, जबकि एक आरोपी जेल में पहले से ही बंद है। खुलासा करते हुए वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक प्रीति प्रियदर्शनी ने बताया कि रीता खंडेलवाल नामक व्यापारी के द्वारा एक तहरीर दी गई थी, जिसमें उनसे 50 लाख की रंगदारी मांगी गई थी। इसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपियों को गिरफ्तार किया और जेल भेजा। हल्द्वानी की वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक प्रियदर्शनी के नेतृत्व में मोबाइल रिकवरी सेल के द्वारा लगभग 304 मोबाइल बरामद किए गए हैं। वहीं वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने बताया कि अक्टूबर 2020 6 फरवरी 2021 तक कुल 304 मोबाइलों को पुलिस के द्वारा जगह-जगह से बरामद कर लिया गया है और जिनके मोबाइल गायब हुए थे उनके परिजनों को दे दिए गए हैं। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में स्मार्ट इलेक्ट्रॉनिक बस के संचालन के लिए स्मार्ट सिटी लिमिटेड ने रूट फाइनल कर दिया है। 30 इलेक्ट्रिक बसें शहर के 6 रूटों पर चलेंगी। इनमें आईएसबीटी से जॉली ग्रांट एयरपोर्ट पर प्रीमियम रूट होगा। ये रूट पर आईएसबीटी से जॉली ग्रांट एयरपोर्ट के बीच सिर्फ 3 स्टॉपेज ही होंगे। वहीं शहर के अन्य 5 रूटों पर बीच में पड़ने वाले सभी प्रमुख स्थानों पर बस स्टॉपेज तय नहीं किए गए। उत्तराखंड के कुमाऊं में मौसम का मिजाज बदल गया है। नैनीताल के ऊंचाई वाले इलाकों में देर रात बर्फबारी हुई है। वहीं नैनीताल शहर में सुबह जमकर ओलावृष्टि हुई। ओलावृष्टि के साथ बर्फ भी पड़ी है। जानकारी के अनुसार नैनीताल में ये सीजन का पहला हिमपात है। हालांकि अभी तेज बर्फबारी नहीं हुई है, लेकिन उम्मीद जताई जा रही है कि नैनीताल शहर में भी अच्छी बर्फबारी देखने को मिल सकती है। उत्तराखंड में कोरोना संक्रमित मामले और मरीजों की मौत में कमी आई है। पिछले 24 घंटे के भीतर 103 नए संक्रमित मिले हैं और 4 मरीजों की मौत हो गई है। संक्रमितों की तुलना में ठीक होने वाले मरीजों की संख्या कम रही। 7 जिलों में कोई नया संक्रमित मामला नहीं मिला है। कुल संक्रमितों की संख्या की बात करते हैं तो छियानवे हजार तीन सौ चौरासी हो गई है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NEWZ World India के साथ। नमस्कार।